जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक खास रिपोर्ट समझाऊंगा और दोस्तों ये रिपोर्ट छपी है अमर उजाला अखबार में। अमर उजाला का कहना है कि बीजेपी सरकार को पूर्ण बहुमत क्यों नहीं मिले, इसके पीछे का कारण क्या है, इसकी वजह क्या है, क्या सरकारी कर्मचारियों ने, क्या पेंशनर ने, क्या पूर्व सैनिकों ने वोट नहीं दिया बीजेपी सरकार को, या फिर सरकारी कर्मचारियों की नाराजगी की वजह से पूर्ण बहुमत नहीं मिल सका बीजेपी सरकार को। तो दोस्तों इसी पर एक आर्टिकल है जो अमर उजाला ने छापा है, जिसका आप थंबनेल देख रहे हैं, दस करोड़ सरकारी कर्मचारियों की नाराजगी पड़ी सरकार पर भारी। जी हां दोस्तों, दस करोड़ सरकारी कर्मचारी, ये कोई छोटी मोटी संख्या नहीं है। दस करोड़ सरकारी कर्मचारी कहीं ना कहीं दुखी हैं, नाराज हैं, जो उनकी मांगे हैं, जो लगातार वो शुरू से करते आ रहे थे, इनकी मांगों को नजरअंदाज किया गया। तो दोस्तों आज मैं आपको इसी पर एक रिपोर्ट समझाऊंगा जो कि अमर उजाला ने छापी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती हैं इस चैनल के माध्यम से और pension से जुड़ी जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है बीच बीच में। दोस्तों ये रिपोर्ट छापी है जितेंद्र भारद्वाज जी ने। इनका कहना है पुरानी pension पर भाजपा को झटका दे गई दस करोड़ सरकारी कर्मचारियों की नाराजगी, इंडिया गठबंधन को फायदा। दोस्तों जैसा आपको पता है, चुनाव से पहले दो घोषणा पत्र आए, एक आए बीजेपी सरकार के, दूसरा आया कांग्रेस के। दोनों ने अपने अपने घोषणा पत्र में अलग अलग बातें लिखी, लेकिन दोस्तों बीजेपी के घोषणा पत्र में सरकारी कर्मचारियों के लिए, पेंशनर के लिए कोई बात नहीं थी। देश को कैसे चलाना है, दो हज़ार सैंतालीस तक हम क्या करेंगे, देश का औद्योगिकरण क्या करना है, कैसे टेक्नोलॉजी विकसित करनी है, युवाओं को, महिलाओं को कैसे सशक्तिशाली बनाना है, सब कुछ उसमें शामिल था। लेकिन पेंशनर के लिए या फिर सरकारी कर्मचारियों के लिए कुछ नहीं था। दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन ने कुछ बातें शामिल करी अपने घोषणा पत्र में, सरकारी कर्मचारियों के फेवर में, पेंशनर के फेवर में, जैसा कि वन रैंक वन pension का मुद्दा, अग्निपथ को खत्म करना, और भी कुछ मुद्दे थे जो पेंशनर के या फिर सरकारी कर्मचारियों के फेवर में थे। इवन दोस्तों उनके घोषणा पत्र में एक और चीज शामिल थी, वो थी कि आगे आने वाले टाइम में जो सरकारी कर्मचारी हैं उनको जो ओल्ड pension स्कीम देनी है उस पर भी हम विचार करेंगे। लेकिन बीजेपी सरकार ने इस पर कुछ नहीं कहा था। वो लगातार कहती आई कि पुरानी pension नहीं मिलेगी, पुरानी pension लागू नहीं होगी, एन पी एस में सुधार के लिए कमेटी गठित की गई है। यह बात कर्मचारियों को अखर गई। जी हां दोस्तों, बीजेपी सरकार ये कहीं ना कहीं कहती गई कि हम एक कमेटी का गठन कर रहे हैं जो एन पी एस में सुधार करेगा, एन पी एस में सुधार करेगा, लेकिन ओल्ड pension स्कीम को लागू करने की बात यहां पे नहीं कही, जिससे कि सरकारी कर्मचारी खफा हो गए।
सरकारी कर्मचारियों की मांग थी कि ओल्ड pension स्कीम लागू करी जाए, एन पी एस में कोई फायदा नहीं है। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों लेकिन बीजेपी सरकार ने साफ मना कर दिया था और इन्होंने एक कमेटी गठित करी, जैसा मैंने आपको बताया, एन पी एस को ठीक करने की। फिर दोस्तों जो लगभग जो वोट थे इनके वो थे दस करोड़ वोट जो नहीं मिल पाए बीजेपी सरकार को। सबसे बड़ा कारण old pension scheme, old pension scheme लागू ना करना, सरकारी कर्मचारियों की सबसे बड़ी जो मांग थी उसको नजरअंदाज करना। फिर दोस्तों इसके बारे में जो पुराने संगठन थे, पुराने संगठनों ने भी आवाज उठाई, सरकारी कर्मचारियों की मांगे सामने लेकर आए भारत सरकार के सामने, लेकिन भारत सरकार ने तभी भी नहीं सुना। फिर दोस्तों एन पी एस की विदाई नहीं जब तक ढिलाई नहीं, तो इसमें एक नारा दिया गया कि एन पी एस की विदाई नहीं जब तक ढिलाई नहीं, यानी जब तक एन पी एस को खत्म नहीं किया जाएगा, जब तक उसमें कोई ढिलाई नहीं होगी, हम मांग करते रहेंगे कि पुरानी pension स्कीम लागू की जाए। तो दोस्तों एक तो सबसे बड़ा कारण यही था। फिर दोस्तों लगातार बीजेपी सरकार रोड शो करती गई, जगह जगह उन्होंने पैसा खर्च किया अपनी रैलियों के दौरान। फिर दोस्तों कई कुंटल फूलों के लिए पैसा है, चुनाव के समय कई प्लेन लगातार उड़ रहे हैं। जैसा आपको पता है चुनावों का प्रचार बहुत जोरों शोरों से किया, जगह जगह प्लेन उड़े, फूलों की वर्षा हुई, रोड शो हुए, करोड़ों रुपए खर्चा करा गया। बस अर्धसैनिक बलों में पुरानी pension देने के लिए पैसा नहीं था, सेना में स्थायी सैनिक भर्ती के लिए पैसा नहीं था, खाली पदों को भरने के लिए पैसा नहीं था बीजेपी सरकार के पास। लेकिन तमाम आपने जो खर्चे करे उसके लिए आपके पास पैसा था। तो यह भी एक नाराजगी का कारण बना जिसकी वजह से आपको पूर्ण बहुमत नहीं मिल पाया। फिर दोस्तों तमाम संगठनों ने तमाम संगठनों ने जो कर्मचारी संगठन थे उन्होंने चुनावों से पहले कुछ ज्ञापन सौंपे बीजेपी सरकार को, जिसमें कुछ मांगे शामिल थी, जैसे एन पी एस की समाप्ति, ओल्ड pension स्कीम को लागू करना, फिर दोस्तों आठवें वेतन आयोग का गठन करना, या फिर दोस्तों अट्ठारह महीने का जो डी आर का एरियर था उसे देना, ये सब चीजें शामिल थी। लेकिन इसके बारे में सुना ही नहीं गया बीजेपी सरकार की तरफ से। लगातार लगातार मना किया गया, आठवें वेतन आयोग पर लगातार मना किया गया कि इस पर हम सोच विचार नहीं कर रहे हैं, ऐसा कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। यह लिखा गया। अट्ठारह महीने का जो डी आर का एरियर था वो नहीं मिल पाया, इवन उसके बारे में जिक्र तक नहीं करा गया, साफ मना कर दिया गया कि यह पैसा कोरोना टाइम के पीरियड में खर्च हो गया, इसलिए हम दे नहीं सकते, साफ मना कर दिया गया। दोस्तों ये कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं था।
कर्मचारियों का ही ये पैसा है, उनके हक का ही पैसा है, इस पर भी दोस्तों मना कर दिया गया। तो दोस्तों इसकी नाराजगी भी सरकारी कर्मचारियों में थी, पेंशनर में थी। फिर दोस्तों अग्निवीर का मुद्दा, अग्निवीर को कुछ नहीं मिल पाता फ्यूचर में, सिर्फ चार साल, ना उनके परिवारों में सुरक्षा, ना परिवारों को pension, ना ही कोई योगदान। तो एक ये मुद्दा भी गरमाया गया, जिससे पूर्व सैनिक या फिर जो अग्निवीर थे वो कहीं ना कहीं परेशान थे। इसी के बारे में दोस्तों फिर अनिश्चितकालीन स्ट्राइक की घोषणा हुई। उन्नीस मार्च को कर्मचारी संगठन द्वारा केंद्र सरकार को राष्ट्रव्यापी हड़ताल का नोटिस दिया जाना था। जहां दोस्तों तमाम हड़तालें हुई, जगह जगह आंदोलन हुए, लेकिन उसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा, कोई असर नहीं पड़ा बीजेपी सरकार पे। पूर्व सैनिक लगातार आंदोलन कर रहे थे दिल्ली के जंतर मंतर पे ओ आर ओ पी की विसंगतियों के लिए, लगातार धरने प्रदर्शन किए जा रहे थे, पोस्ट कार्ड दिए गए, लेटर दिए गए, प्रधानमंत्री आवास कूच भी किया गया, लगातार मांगे जाती रही, लेकिन कोई सोच विचार नहीं करा गया। यानी दोस्तों कोई रिस्पॉन्स आया ही नहीं भारत सरकार की तरफ से कि जिससे यह पता लगे कि भारत सरकार कुछ ना कुछ सुन रही है उनकी बातें। लेकिन दोस्तों इसमें संघर्ष संघर्ष पूर्व सैनिकों का रहा, सरकारी कर्मचारियों का रहा, चाहे वो अपनी ओल्ड pension स्कीम बनवाना चाहते हो, चाहे पूर्व सैनिक ओ आर ओ पी की गलतियां सुधारना चाहते हो pension पर, लेकिन सरकार की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं। तो दोस्तों यही सब कारण यही सब कारण भुगतने पड़े बीजेपी सरकार को, पूर्ण बहुमत हासिल नहीं कर पाए। तो दोस्तों कहीं ना कहीं जितने भी संगठन थे, जितने भी सरकारी कर्मचारी थे, जितने भी पेंशनर्स थे, वो कहीं ना कहीं दुखी थे कि हमने इतने मांग पत्र दिए, पोस्ट कार्ड दिए, मीटिंग करी, लेकिन उसका रिजल्ट सिर्फ जीरो रहा, हमारे फेवर में कुछ भी नहीं गया। दोस्तों यहां पर बीजेपी सरकार बने ही अपनी सरकार वो बना ले, लेकिन कर्मचारियों में, पेंशनर्स में नाराजगी अभी भी रहेगी, अभी भी रहेगी। वो भले ही दोबारा मोदी जी प्रधानमंत्री बन जाते हैं, उनकी सरकार भी आ जाती है, लेकिन दोस्तों नाराजगी वो कंटिन्यू रहेगी, क्योंकि मांगे अभी भी मानी नहीं गई बीजेपी सरकार द्वारा। अभी भी सब लेटर चिट्ठियां वहीं के वहीं हैं, अभी सब वहीं पे वहीं है, कुछ नहीं करा गया है अभी बीजेपी सरकार की तरफ से पेंशनर के फेवर के लिए या फिर सरकारी कर्मचारियों के फेवर के लिए। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये सब ये सब चीजें आपके आंखों के सामने हैं, आप भली भांति जानते हैं। तो अब इसे कैसे सुधारा जाएगा, कब मांगे पूरी होंगी, क्या ऐसे ही धरना प्रदर्शन चलते रहेंगे, सड़कों पर आंदोलन चलते रहेंगे, कब तक ऐसे चलता रहेगा, कब इसका नतीजा आएगा, कब कुछ सुना जाएगा, कब भारत सरकार के कानों में जू रेंगेगी, ये एक सोचने वाली बात है।
तो दोस्तों हम यही कोशिश करेंगे कि इसका असर आगे आने वाले टाइम पर हो, कुछ ना कुछ गवर्नमेंट कुछ करे आपके लिए, सरकारी कर्मचारियों के लिए, पेंशनर के लिए कुछ ना कुछ वो सोचे। नहीं तो दोस्तों आगे आने वाले टाइम में फिर और भी नुकसान हो सकता है। तो इस नुकसान की भरपाई के लिए सरकार को कुछ करना पड़ेगा। हम ये नहीं कह रहे हैं कि बीजेपी सरकार आ गई है, हम ये नहीं कह रहे हैं कि यही सरकार दोबारा सत्ता में आ गई है, हम ये नहीं कह रहे हैं। चलाना देश इन्हों को है और इस देश में हम भी रहते हैं, पेंशनर्स भी रहते हैं, गरीब जनता भी रहती है, तो इनका ध्यान रखना भी आपका कर्तव्य है। तो दोस्तों यही पेंशनर्स का, कर्मचारियों का कहना है कि आप पूरी कर्तव्य निष्ठा के साथ, पूरे पालन के साथ आप उनका ध्यान रखें, उनकी मांगों पर विचार करें और वो पूरी करें। बस इतना कहना है दोस्तों। तो दोस्तों यही रिपोर्ट थी जो छापी थी जितेंद्र भारद्वाज जी ने। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारी अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.